ये देख लीजिए, ये देखिए।
अरे तरुण सर रोइए नहीं।
प्रतीक सर की बात चल रही है ना, प्रतीक सर की बात चल रही है। ऑलरेडी ग्यारह जनवरी का टाइम है, ग्यारह जनवरी को हमने ऑलरेडी प्रतीक सर को पहले ही दे दिया था मैंने। एक मिनट देखिए सर, एक मिनट रुकिए sir, I am highly depressed.
नहीं जवाब
एक सच्चा टीचर का जवाब आपको मिला नहीं है।
आप जवाब देना।
जिस दिन मिलेगा आप डर जाओगे सर।
हमें नहीं।
सैलाब आएगा बच्चों, तुम्हें बच्चों तुम्हें मदद करना होगा हमें।
दोस्तों, आप सबने इस क्लिप को देखा, आपने देखा कि कैसे एक टीचर रो रहा है और एक टीचर बच्चों से हेल्प मांग रहा है। टीचर सभी हैं, वो जिस कोचिंग इंस्टीट्यूट से अलग हुए हैं वहाँ भी अच्छे टीचर्स हैं, और जो अलग हुए हैं वो भी किसी पहचान की मोहताज नहीं है। लेकिन एक्चुअल में लड़ाई पैसे की है यार। देखिए, जब वो कोचिंग इंस्टीट्यूट बना था जहाँ पे वो पढ़ा रहे थे, तो उससे पहले भी उनका एक हिस्ट्री था, वो किसी इंस्टीट्यूट से जुड़े हुए थे, कहीं पे टीचिंग कर रहे थे। आपने अच्छा ऑफर दिया, वो आपके साथ जुड़ गए। और जब अब वो आपसे अलग जा रहे हैं, जब उनको और अच्छा ऑफर किसी कोचिंग से मिल रहा है, तो फिर आपको इतना बुरा क्यों लग रहा है? इस सब के बीच में लॉस हो रहा है बच्चों का। जो विद्यापीठ बेसिकली अलग-अलग स्टेट्स में खुले हुए हैं, वहाँ पर आप देखिए कि क्या माहौल चल रहा है। नीट एग्जाम बिल्कुल पास आ रहा है और बच्चे अब इस कंट्रोवर्सी में पड़ चुके हैं। मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा यार, बीइंग आप बड़े भाई मानिए, जो कुछ भी मानिए मुझे, प्लीज़ आप इस कंट्रोवर्सी में ना रहें। आपका पूरा फोकस स्टडी पे होगा तो बेहतर होगा। ये कंट्रोवर्सी है, ये बिजनेस है यार, एजुकेशन बिजनेस बन चुका है। जहां पे ज़्यादा पैसा मिलेगा लोग वहां पे जाएंगे, ठीक है। और जो उठा है वो एक दिन गिरेगा, ये इस संसार का नियम है। इस वीडियो में इतने कहूंगा मैं आपसे कि प्लीज़ आप ऐसे किसी भी कंट्रोवर्सी में ना पड़ें, क्योंकि इस लड़ाई से आपको कुछ नहीं मिलने वाला है। आपको तभी अच्छा मिलेगा जब आप मेहनत करोगे। आपको एमबीबीएस चाहिए, आपको नीट एग्जाम में अच्छा स्कोर चाहिए, तो आपको सेल्फ से उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी पड़ेगी। जो टीचर्स अब उस कोचिंग इंस्टीट्यूट से अलग हुए हैं, उन्होंने अपनी वीडियोस ऑलरेडी अपलोड कर दी है, उनका कोर्स कंप्लीट हो गया है, तो आप वो वीडियोस देखिए। अब आगे क्या होगा वो टीचर जाने, कोचिंग इंस्टीट्यूट जाने, आपको इन सब में नहीं पढ़ना है। फिलहाल के लिए आप सभी समझदार हैं और डिसीजन आप अपने फ्यूचर को देखते हुए लीजिएगा। जो टीचर हैं उनको पैसा मिल रहा है, कोचिंग इंस्टीट्यूट वो अपना सोर्स ऑफ अर्निंग कर रही है, आप प्लीज़ इन चीज़ों में ना पड़ें तो शायद बेहतर होगा।